मैं चाहता तो इस वीडियो को, तो इस लाइन कोर्स को, इस जो भी सब्जेक्ट है, आपने जो भी पढ़ाने का तरीका या जो भी यहाँ है, इसको ऑनलाइन करके इसको पेड कर सकता था और इससे पैसे कमा सकता था, पर मैंने आपको और पूरी दुनिया को फ्री देना समझा। दोस्तों आपको तो पता ना फ्री की कोई वैल्यू नहीं है। आज मैं खुल, आपको खुल के भी कहना चाहता हूँ, फ्री की कोई वैल्यू नहीं होती दोस्तों। आप फ्री में है ना, अगर आप सोने भी बांट, सोना भी बांट रहे हो ना, तो लोगों को लगता है यार पीतल है और उसमें सोने का पॉलिश पॉलिश चढ़ा हुआ है।
B S
B S three four five, ये ये सर्किट क्या है, इन्हीं को एक्सप्लेन करने के लिए मैंने ये वीडियो बनाया है। और बी मतलब यहाँ पे पावर सेकंड हो गया है। और चलिए इसको बात करते हैं। वो जो मुझे इस वीडियो को फेसबुक में शेयर करेगा, मैं उसको अपने पर्सनल ग्रुप में ऐड करूंगा और उसको डायरेक्ट सोल्यूशन दूंगा, ठीक है।
तो चलिए दोस्तों,
आप मुझे बस नीचे कमेंट कर देना, मैं आपको फिर वो पर्सनल ग्रुप की लिंकें दे दूंगा ताकि आप उसमें ऐड हो सके, ठीक है। तो चलिए दोस्तों,
हम सुनते हैं सिर्फ अपनी जिद की। जिद है मेरा फितूर, जिद है मेरा गुरूर, जिद है मेरी जुर्रत।
सो हमारी यूट्यूब फैमिली कैसे आप सभी लोग यार, एक वीडियो फिर से चलो आपको आज दे देते हैं। आज मैं आपको बताने वाला हूँ P M six six zero L। दोस्तों इससे पहले मैंने पी एम सिक्स सिक्स जीरो के बारे में बताया था, पहले मैंने थ्योरी दी थी, फिर मैंने Practical दिया। पर यार Practical में प्रॉब्लम ये हो गई कि वो जो मेरा बैनर आता है वो मेरे मल्टीमीटर को ढक दिया। सो कोई दिक्कत नहीं है, मैं उस वीडियो को फिर से रिपीट डाल दूंगा, आप लोग देख लेना, कोई बड़ी बात नहीं है। आप लोग कमेंट में भी कहा था और मैंने ये भी कहा है डोंट वरी, वो वीडियो फिर से आ जाएगा। और दोस्तों चलिए, पर भाई मैं सीक्वेंस को तोड़ना नहीं चाहता हूं। मैं अभी एक वीडियो लेके आया हूं क्वालकॉम पी एम सिक्स सिक्स जीरो, यहाँ पे वर्जन डबल जीरो फोर है। आ, इसका जो वर्जन होता है वो डबल जीरो टू भी आता है और फोर भी आता है, अलग अलग वर्जन में ये आईसी आती हैं। फिलहाल मैंने यहाँ पर वर्जन डबल जीरो फोर लिया है, बट आप पी एम एल का अगर सीक्वेंस की बात करेंगे तो आइए मैं इसका बक सीक्वेंस आपको बताना चाहता हूँ कि एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, टोटल आठ, कितनी टोटल आठ कॉइल है। क्यों इसके साथ लगी हैं, कैसे इसके साथ लगी हैं, कैसे हमें इसको चेक करना है, तो सारी चीज़ें इस वीडियो में आपको मिलेगी। मुझे पूरा यकीन है कि आपने जिस भी इंस्टिट्यूट से पढ़ा होगा तो मुझे नहीं लगता है कि आपको ये पढ़ाया होगा, पर कोई बात नहीं है, पछतावे से कोई दिक्कत नहीं है। Devratn Agrawal के चैनल से आप ये पूरा सीख सकते हैं। और दोस्तों इसलिए इसको सब्सक्राइब कर लेना, ये सोचकर कि एक वीडियो देख लिया अगला भी दिख जाएगा। हो सकता है कि मेरे दो तीन वीडियो स्किप हो जाए, इसी चीज़ का Practical वीडियो आपसे छूट जाए और अगले दिन ही वीडियो आ जाए और आप देख नहीं पाए क्योंकि आपको वो आगे नोटिफिकेशन ना आए। तो इसलिए बेल आइकन जरूर दबा देना और सब्सक्राइब कर देना। दोस्तों यार इतनी मेहनत कर रहा हूँ मैं, ये वीडियो मेहनत पे ही बनता है और ये वीडियो बनता है मोटिवेशन पे जो आप लोग हमें देते हैं प्यार से लाइक करके और कमेंट करके। सो प्लीज़ लाइक और कमेंट बनाए रखें और ये इस वीडियो को जितना हो सकता है उतना फेसबुक में शेयर कर दो यार, क्योंकि देखो आप लोगों को मैं इतना प्यार दे रहा हूँ और ये सब फ्री का कंटेंट, पेड कंटेंट बोलो, लोग इसको अच्छे अच्छे सब्सक्राइबर वाले भी इसको समझा नहीं सकते, अच्छे अच्छे सब्सक्राइबर वाले भी नहीं पता है, वो जियो के इंस्टीट्यूट चला रहे हैं। बट जो हमें क्या करना, हम तो ये कहना चाहते हैं कि अगर आपको कोई इतना दे रहा है तो आपका भी फ़र्ज़ बनता है कि उसको वायरल करवाएं। आप प्लीज़ ये वीडियो को जितना हो सकता है फेसबुक में ज़रूर पोस्ट करें, अगर आपको प्लीज़ अच्छा लगा हो तो, आई रिक्वेस्ट यू, ओके। जो जो फेसबुक में, <laughs> चलो ये दुनिया है ना, बिना दिए हुए कुछ नहीं करती सर। सो चलो एक बात, एक काम करते हैं, जो जो मुझे इस वीडियो को फेसबुक में शेयर करेगा मैं उसको अपने पर्सनल ग्रुप में ऐड करूंगा और उसको डायरेक्ट सोल्यूशन दूंगा, ठीक है। आप मुझे बस नीचे कमेंट कर देना, मैं आपको फिर वो पर्सनल ग्रुप की लिंकें दे दूंगा ताकि आप उसमें ऐड हो सके, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, तो चलिए दोस्तों आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को बिना कोई आ, तो चलिए दोस्तों आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को बिना टाइम वेस्ट किए हुए। आ, बात करते हैं पीएम जिसके साथ आठ कोयलें आती हैं। दोस्तों ये एक सब पावर मानी जाती है, आइए पहले इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। पीएमएल का सर्किट एक सब पावर माना जाता है, पर ये कभी डीसी टू डीसी आईसी नहीं है। जैसे सब पावर क्या होता है, डीसी टू डीसी होता है, फ्लैश एलईडी होता है, बहुत सारी चीज़ें होता है, बट यहाँ पे ना ये चार्जिंग आईसी है ना ये डीसी टू डीसी है। यहाँ पर सिर्फ इसको लाइट आईसी और ग्राफिक्स आईसी के रूप में यूज़ किया गया है और ज़्यादा एम्पियर देने की वजह से इसमें बक कॉलों को बढ़ाया गया है। अगर मैं बात करूंगा तो इसमें क्या क्या सर्किट है और यहाँ पर जो S one B, S two B, S three, four, five, ये ये सर्किट क्या है, इन्हीं को एक्सप्लेन करने के लिए मैंने ये वीडियो बनाया है। और बी मतलब यहाँ पे पावर सेकंड हो गया है। और चलिए इसको बात करते हैं। तो चलिए दोस्तों <clears throat> आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को। देखिए दोस्तों अगर मैं बात करूं यहाँ पर ये P M six six zero L का बक सेक्शन है, buck converter सेक्शन है, जिसके साथ ये सारे कॉइल लगे हुए हैं। जो सबसे पहला है एस वन बी की बात करेंगे। सो एस वन जो हमारा है, इससे जो हमारा बक बन रहा है वो बन रहा है बेसिकली डी रैम के लिए। सो बेसिकली यहाँ पर ना 1.1 वोल्टेज बनना चाहिए, जो हमारे एम एम सी के रैम वोल्टेज है। पहले क्या होता था, एम एम सी के रैम वोल्टेज कैसे बनते थे आपको तो पता ही होगा, हायर एल डी ओ के थ्रू। फिर क्या आपने भी देखा होगा अलग अलग एक आई सी आर डाल देते जो जो रैम के वोल्टेज स्विचिंग करके हमारे रैम के डी जो रैम आईसी के सर्किटों के अंदर इनपुट करा दी थी। मीडियाटेक में आपने देखा होगा V S one, V S two करके एक सप्लाई आती है और बहुत सारी सर्किट ऐसे हुए V S one, V S two, या मीडियाटेक की बात छोड़ दो, अगर क्वालकॉम की बात करेंगे तो रैम के सर्किट अगर मैं बात करूँ हाई एल डी ओ से मिलकर बनते थे। बट अभी की डेट में आपके रैम भी बक से बनने लगे हैं और ये लेटेस्ट आईसीओ में अब आपका रैम बक से आने लगा है। तो ये आपका 1.2, अगर दोस्तों ये वोल्टेज नहीं बनेगा तो आपके रैम को वोल्टेज नहीं मिलेगा और आपका फ़ोन में ऑटो पोर्ट बन जाएगा। ध्यान दीजिए ऑटो पोर्ट पे फ़ोन आ जाएगा। तो चलो ये पहला वोल्टेज हो गया। दूसरे वोल्टेज की बात करेंगे, सो एस टू, यहाँ पे बात करेंगे एस वन हो गया। अब हम बात करेंगे एस टू की।
दोस्तों S1 के बाद S2 आता है और S2 होता है लोअर LDO। ये एक लोअर LDO बनता है, यहाँ पर भी 1.0 वोल्टेज क्रिएट होता है और ये लोअर LDO भी हमारे मेन पावर में भी जाता है और इस IC के अंदर भी आता है, जहाँ जहाँ इसको रिक्वायरमेंट होती है। अगर ये LDO नहीं बनेगा तो भी आपका फ़ोन ऑन नहीं होगा, तो इसका बनना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब इसके बाद आता है S3 और S4, जिसमें दो कॉइलें आपस में जुड़ी हुई हैं। ये कॉइलों का जो मान होता है ये point zero four, point four seven, point four seven micro henry होता है और इनकी और ये आ, कुछ बक कैपेसिटर के थ्रू एक CPU के अंदर कोर सेक्शन में जाते हैं और यहाँ पर हमको वोल्टेज देखने को मिलते हैं पॉइंट एट, पॉइंट नाइन, ठीक है, ये वोल्टेज भी आपको मिलेंगे। अब इसके बाद में फोर के बाद में हम बात करेंगे S5 आता है। सो S5 memory के लिए होता है, पर ये मेमोरी वो मेमोरी नहीं है, ये मेमोरी CPU का ही मेमोरी है और CPU के मेमोरी सेक्शंस के लिए जाता है। सो यहाँ पर आपको पॉइंट नाइन वोल्टेज देखने को मिलेंगे और ये भी मिलना चाहिए चार्जिंग लगाकर, और ये आपके CPU के अंदर जाता है। और अगर ये वोल्टेज भी नहीं मिलेंगे तो आपका फ़ोन लो बूटिंग पे चला जाएगा। दोस्तों उसके बाद अगर मैं इस IC की बात करूँ तो ये IC एक है ना वीरेज या फिर VPH, जो कि VPH होता है ना, VPH जैसे एक वोल्टेज जनरेट करती है। देखो आपको तो पता है 3 पॉइंट के ऊपर बेसिकली जो भी वोल्टेज माना जाता है वो VPH का माना जाता है, बट यहाँ पर ना VPH के जैसे ही एक वीरेज BOB Bob बनता है। मैं आपको दिखाता हूँ, नोटिस कीजिएगा। सो इस IC के अंदर बेसिकली यहीं से निकल कर यहीं पे अंदर जाता है और यहाँ से वीरेज बॉब। सो ये जो बॉब होता है तो ये जो सप्लाई होती है ये, ये IC क्रिएट करती है और ये IC बॉब बनाती है। अगर ये IC बॉब नहीं बना रही है तो हमें इस IC पे ही काम करना होता है या तो हमें इस कॉइल पे काम करना होता है। अब जैसी ही IC बनाती है तो वैसे ही यहाँ से एक सप्लाई क्रिएट होती है जिसको हम कहते हैं वी रेज बॉब, और इस बॉब पर हमें 3.3 वोल्टेज मिलता है, जो कि मैंने पूरा Practical वीडियो बनाकर रखा हुआ है और जहां पे मैंने इसको पूरा आपको मल्टीमीटर इस बार बहुत ऊपर यहां पर फिट कर दिया है स्क्रीन में और ये आपको मैं दिखा रहा हूं। तो ये बिल्कुल देखिएगा, इसके बाद मैं आपको Practical का वीडियो अपलोड करने वाला हूं। सो उस Practical के वीडियो को बिल्कुल मिस मत करना, इसलिए सब्सक्राइब कर लेना ताकि जो भी थ्योरी आप अभी समझ रहे हो उसका Practical अगले वीडियो में आप समझ लो। दोस्तों मैं चाहता तो इस वीडियो को, तो इस लाइन कोर्स को, इस जो भी सब्जेक्ट है, आपने जो भी पढ़ाने का तरीका या जो भी यहाँ है, इसको ऑनलाइन करके इसको पेड कर सकता था और इससे पैसे कमा सकता था, पर मैंने आपको और पूरी दुनिया को फ्री देना समझा। दोस्तों आपको तो पता है ना फ्री की कोई वैल्यू नहीं है। आज मैं खुल, आपको खुल के भी कहना चाहता हूँ, फ्री की कोई वैल्यू नहीं होती। दोस्तों आप फ्री में है ना, अगर आप सोने भी बांट, सोना भी बांट रहे हो ना तो लोगों को लगता है यार पीतल है और उसमें सोने का पॉलिश पॉलिश चढ़ा हुआ है। फ्री की वैल्यू नहीं होती है। फ्री में ना दी हुई चीज़ों की कोई, अगर वही चीज़ आप पैसों में दो और वही सोने में पीतल चढ़ा के दो तो वो सोना मांग लेते, मांग लेते हैं, वो सोना मांग लेते हैं कि वो मेरे को सोना मिल चुका है। आप समझो, इसलिए बहुत सारे लोग जब कमेंट करते हैं कि सर ये डालो वो डालो फलाना डालो, उनको है ना लाइफ में लिटरली पहली बार जब वो फर्स्ट टाइम मोबाइल रिपेयरिंग में आए होंगे, सो उन्होंने एक साल लगा दिया होगा आईसी रिवॉल्व करने में, उन्होंने इंस्टीट्यूट दस दस इंस्टीट्यूट में अपने पैसे वेस्ट करके तब जाके उन्होंने ये सारा चीज़ सीखा होगा, उसके बाद यहाँ आके ज्ञान दे रहे हैं। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि अगर आपको नॉलेज है ये सारी चीज़ों का तो मेरे चैनल को अनसब्सक्राइब करके दूसरे चैनल पर चले जाओ और ऐसे चले जाके सब्सक्राइब करो जहाँ पर केवल जंपरिंग की बात होती है और जहाँ पर सिर्फ जंपर सिखाया जाता है। आप प्लीज़ यहाँ पर वही लोग आइए जो सीखना चाहते हैं, इस चैनल को वही सब्सक्राइब करो जो इस मोबाइल रिपेयरिंग में मोटिवेशन, एक मोटिवेट की भावना से आगे बढ़ना चाहते हैं और एक सही भावना से बेस्ट लेवल पर जाना चाहते हैं, तो फिर मेरे चैनल पर बने रहना, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। दोस्तों हालांकि मैं ये सोच रहा हूँ कि मैं पेड कर दूँ, ऑनलाइन कर दूँ, मेरा भी मन है भाई, मेरा भी घर है, मुझे भी घर चलाना है। सो हालांकि दोस्तों मैं इंडिया में ये कभी नहीं करूँगा क्योंकि मैं इंडिया में ऑनलाइन कोर्स को बिल्कुल बिलीव ही नहीं मानता हूँ। मैं ये मानता हूँ अगर आप इंडिया के किसी भी कोने में बैठे हो ना तो आप Asia Telecom आइए, आपको हम पढ़ाएंगे और वो लेवल देंगे कि आप सोच नहीं सकते। बट अगर आप विदेश में कहीं हैं, जैसे आप जैसे आज ही मुझे इटली से मैसेज आया है, बहुत सारे कंट्रियों से मैसेज आते हैं, ईरान हो गए, इटली हो गए, मुझे दुबई से, यूएई से मैसेज आते हैं, बांग्लादेश से मैसेज आते हैं और नाइजीरिया से मैसेज आते हैं और भी बहुत जगह से मैसेज आते हैं। हालांकि मैंने यूके का स्टूडेंट पढ़ाया है, मैंने स्पे-, मैंने स्पेन का पढ़ाया है, मैंने इटली का भी पढ़ाया है, मैंने श्रीलंका का स्टूडेंट पढ़ाया है, बहुत सारे मैंने स्टूडेंट पढ़ाए हैं। आप चाहें तो Asia Telecom के चैनल पर जाके देख सकते हैं और वो सारे स्टूडेंट बट हमारे इंस्टीट्यूट में आए हैं तब जाके मैंने उनको पढ़ाया है। बट मैंने ऑन, ऑनलाइन के बारे में कभी नहीं सोचा और ना ही मैं ये मानता हूँ कि ऑनलाइन सीखा जा सकता है। बस स्कीमेटिक पढ़ा सकता हूँ। सो सिर्फ स्कीमेटिक अगर कोई बाहर देश का ये देख रहा है वीडियो और अगर आपको स्कीमेटिक पढ़ना है तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं, तो मैं ऑनलाइन आपको पढ़ा सकता हूँ। वो सर्किट समझ में आ जाए, आप सेक्शंस को समझने लगे, आप जैसे आपके पास कोई भी फ़ोन आया तो आप डायग्राम देखकर उसको आसानी से रिजॉल्व कर लें और बहुत सारे क्वेश्चन आंसर का जवाब मैं आपको दूंगा। और मतलब ये समझ लो कि आपको किसी और टीचर की ज़रूरत कभी लाइफ में नहीं पड़ेगी और एक दिन ना मैं आपको खुद टीचर बना दूंगा, जैसे कि हमने बहुत सारे लोग बनाए दिए हैं ऑलरेडी टीचर और आज बहुत अच्छा पैसा भी कमा रहे हैं और बहुत अच्छे यूट्यूब चैनल भी चला रहे हैं। क्या तो दोस्तों ये वीडियो यहीं पर एंड करता हूँ और ये वीडियो देखने के लिए थैंक यू वेरी मच. इस वीडियो का Practical बहुत जल्दी आने वाला है जिसको आप लोग मिस मत करना। फिर से बता देता हूं, PM660L में बेसिकली एक कॉइल जो लगा है ये हमारा डी रैम का है, दूसरा कॉइल जो लगा है ये हमारा S2 है, ये लोअर LDO है जिसमें 1.0 वोल्टेज बनता है, और S3 S4 में भी वोल्टेज बनता है जिसमें ये हमारे लिए कोड का है, और S5 में मेमोरी के वोल्टेज बनता है, और वैसे ही एक बीरेज बॉब। और दोस्तों इसमें ना दो जो कॉइल है, जैसे कि मैं आपको बता दूं यहाँ पर, तो एक कॉइल ना दोस्तों इस पर बेसिकली यहाँ पर एक BPH, यहाँ पर एक BPH, बट यहाँ पे स्विचिंग। तो ये स्विचिंग किसकी है, तो एक लाइट की स्विचिंग होती है दोस्तों और एक डिस्प्ले की स्विचिंग होती है।
क्योंकि एक लाइट का कॉइल है और एक डिस्प्ले का कॉइल है, तो यहाँ पर ये जो दो कॉइल है, यहाँ पर जो दो कॉइल हैं ये डिस्प्ले और लाइट के लगे हैं। तो आइए चलिए फिर से आपको एक फाइनली एक कंक्लूजन दे दूं कि भैया मेरे एक कॉइल जो लगा है ये डी रैम का कॉइल है, एक कॉइल जो लगा है ये लोअर एलडीओ का कॉइल है, दो कॉइल जो लगे हैं ये कोर के कॉइल हैं, एक कॉइल जो लगा हुआ है जो वापस घूम के अपनी ओर आ रहा है तो वो बॉब का कॉइल है, ये हम हम बात करेंगे वो बॉब का कॉइल है, और एक मेमोरी का कॉइल है जो आपका सीधे जा रहा है। अगर मैं यहाँ पर ये हटा दूं, अगर मैं ये हटा दूं और मैं इसको डाल दूं तो ये आपकी मेमोरी का कॉइल है। तो बेसिकली यहाँ पर भी आपको वोल्टेज देखने को मिलेंगे और दो कॉइल जो हैं आपके, एक लाइट का है और एक आपकी ग्राफिक्स की स्विचिंग का है। सो, कैसा लगा ये वीडियो बताएगा ज़रूर आपको। इस वीडियो में पूरे इंडिया के अंदर ना मेरे भाई ऐसा कंटेंट आपको कोई नहीं देने वाला है, ये दम रखता है Devratn Agrawal आपको बोलने की। आप आइए और चैनल को विजिट कीजिए और बहुत सारे वीडियो इस आपके लिस्ट में पड़े हुए हैं, प्लीज़ उसको देखिए ताकि आपका नॉलेज बढ़े और आपको पता चले कि एक्चुअल रिपेयरिंग अब कहाँ पर है। चलिए ठीक है, thank you very much video देखने के लिए एंड गॉड ब्लेस यू.
तो आपको ये देखकर और अच्छा लगा होगा कि एक इंस्टीट्यूट बैकअप को भी सपोर्ट दे रहा है ना, मतलब पुराने स्टूडेंट को भी बुला रहा है, सपोर्ट दे रहा है।
CPU पे सर।
लास्ट डे क्या करके गए आप?
लास्ट डे हम लोगों ने डबल डेकर CPU को मतलब जो है निकाले और उसके बाद रिबॉल भी किए, उसको लगाए भी पूरा पूरा।
मतलब क्लीनिंग प्रोसेस पूरा किया। लास्ट डेट आपने क्या किया?
Sir dual decker CPU.
Dual decker CPU आपने रिबॉलिंग और रिबॉलिंग किया, निकाला, क्लीन किया, वो मैटर समझ में आई आपको यहाँ पर?
अच्छा बिल्कुल सर।
CPU भी किया। लास्ट डे क्या करके गए?
लास्ट डबल डेकर की है।
डबल से लास्ट डे क्या करके गए आप?
सर डबल डेकर किए लास्ट में सर।
डुअल डेकर किया ना आपने।
Yes sir.
लास्ट डे क्या किया?
Double CPU
डबल डेकर CPU करके गए। चाहता हूँ आखिरी दिन आपने क्या किया?
Sir double decker CPU किया है।
डबल डेकर CPU.
कैसे रिवॉल्व करके लगाना है, क्लीनिंग प्रोसेस, फिर यूनिट यूनिवर्स सब स्टूडेंट।
ये सारी चीज की, ये आपने किया, सारे स्टूडेंट ने की, सब स्टूडेंट ने। आज आपने क्या किया आज के दिन बताओ?
सर डबल डेकर किया है मैंने, ओपनिंग, क्लीनिंग और रिबॉलिंग।
बहुत अच्छे किया आपने। पहले आप पूरी क्लास में पहले थे जिसने सबसे पहले डन किया।
हाँ जी बिल्कुल।
आज आपने क्या किया आज के दिन में बताइए?
सर आज हमने डबल डेकर किया सर।
डबल डेकर किया आपने। आप मेरे साथ दिन है आज सबसे क्या करवाया गया?
आज CPU डबल डेकर जो होता है उसको निकाल के रिवॉल्व करके वापस
पूरी क्लीनिंग प्रोसेस करवाई आप। मेरे साथ ने क्या किया आज के दिन?
Sir dual decker.
Dual decker CPU आपने क्या क्या किया उसमें बताइए?
Sir dual decker निकाल के फिर लगाए।
मतलब उसका रैम क्लीन करके और उसका CPU और वो किस स्टेंसिल से किया आपने?
रैम और यूनिवर्सल से।
यूनिवर्सल Practical करने मिलता है कि नहीं मिलता है?
यस सर, बिल्कुल मिलता है।
आज आपने क्या किया करो?
Dual decker CPU.
Dual decker CPU किया यहाँ पर, या आपने खुद किया खुद से?
यस सर, खुद किया।
आपने क्या किया आज के दिन का बताओ?
सर आज मैं आज double decker CPU yes sir.
double decker CPU कर रहे हैं आप, और वो भी किससे किया आपने? यूनिवर्सल स्टेंसिल से।
Yes sir, universal.
ऐसा कुछ आपने आज आखिरी दिन क्या किया? आज आखिरी लास्ट दिन
सर आज आखिरी दिन था सर, हम सबने है ना dual decker CPU sir RAM और CPU उतार के दोबारा लगाया है सर सभी बच्चों ने।
और आज आपने क्या किया आज के दिन?
CPU उतार दिया सर। सर ड्यूअल CPU.
डुअल CPU किस कौन सी तारीख को आए थे?
सर हम 25 पर।
कौन क्या किया आज के दिन बताइए बस। आपने डुअल डेकर किया आपने।
सर हमने ड्यूल डेकर किया सर।
मेरे साथ में।
इंडिया का सबसे नंबर वन इंस्टीट्यूट।